Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sakshi Chaurasia. तो आज के इस video में हम Home Loan के बारे में डिस्कस करेंगे और किस तरीके से आप Home Loan की EMI calculate कर सकते हैं उस बारे में मैं आपको बताऊंगी। वेल गाइज, अगर आप Home Loan लेने का प्लान कर रहे हैं तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप एक बजट क्रिएट करें जिसके अंदर इंक्लूड होना चाहिए कि आपका loan का अमाउंट क्या होगा, आपकी इंटरेस्ट रेट क्या होगा, आपका loan का टाइम पीरियड क्या है and the most important guys आपकी EMI का अमाउंट कितना होना चाहिए। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है गाइज क्योंकि आपकी जितनी भी टोटल सैलरी होगी उसका एक पोर्शन तो गाइज आपके एक्सपेंसेस में चला जाएगा। इसके अलावा गाइज आपके पास एक इमरजेंसी फंड में भी सेविंग होना चाहिए बिकॉज कोई भी अगर प्रॉब्लम आ जाती है तो उसको डील करने के लिए भी आपके पास अमाउंट होना चाहिए। इसके बाद जो आपके पास बच रहा है ना गाइज, वो अमाउंट को आपको EMI की तरह यूज़ करना चाहिए। अब काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि मैम हम किस तरीके से EMI को कैलकुलेट कर सकते हैं, ये बहुत ही डिफिकल्ट है, हमसे नहीं होगा। तो ऐसा नहीं है गाइस, EMI की कैलकुलेशन के लिए आपको कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद घर बैठे इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके कैलकुलेशन के लिए गाइस कोई भी डीप मैथमेटिक्स के फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं है कि हम कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला यूज़ करें या इसका फॉर्मूला यूज़ करें। नो गाइस, काफ़ी सारे लोग को ये कैलकुलेशन करने में प्रॉब्लम जाती है, परेशानी जाती है। तो गाइस घबराइए मत, आज की इस video में मैं आपके साथ बहुत ही थ्री सिंपल स्टेप बताऊंगी जिसको आपको फॉलो करना है, जिससे आप अपनी जो Home Loan की EMI है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसमें कोई फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको बैंक या फिर अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत नहीं है, आप खुद घर बैठे इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। So without wasting any time guys हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस video में मैं आपको बताऊंगी कि Home Loan क्या है, Home Loan क्यों आपको लेना चाहिए, इसके क्या बेनिफिट्स हैं। इसके बाद मैं आपको EMI की कैलकुलेशन बताऊंगी ताकि गाइस आपका जितना भी पूरा डाउट है वो सॉल्व हो सके। So without wasting any time guys हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe to my channel and also click the bell icon ताकि ऐसे ही ट्रेडिंग रिलेटेड वीडियोस आप तुरंत देख सकें। ओके, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस, तो सबसे पहले समझते हैं कि Home Loan क्या होता है। तो गाइस जो Home Loan है, जिस तरीके से आपको वर्ड से क्लियर हो, Home Loan मतलब वो loan जो कि हम हमारे घर खरीदने के लिए लेते हैं उसको हम Home Loan कहते हैं। मीन्स गाइस जब भी आप किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, चाहे वो बैंक हो या फिर Housing Finance कंपनी हो, जब आपके इनके पास जाते हैं और इनसे आप loan लेते हैं कि हमें हमारा घर खरीदना है या फिर घर बनाना है, लेकिन हमारे पास कैपिटल नहीं है, तो हम इन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से वो कैपिटल ले लेते हैं। एक जनरल एक रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है जो कि आपको पे करना होता है, जिसके बेसिस में ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपको आपकी कैपिटल प्रोवाइड कर देती हैं, जिसके थ्रू आप इजीली अपना जो घर है उसको बना सकते हैं, ठीक है। Guys we all know the importance of having our own home. That means guys feel ही अलग होती है, वाइब भी अलग होती है जब आपका खुद का घर होता है। इसके अलावा गाइस करंटली जो महंगाई है वो बढ़ती जा रही है, इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है गाइस, जिसके चलते गाइस जो रेंट पहले कम हुआ करता था आज के टाइम पे रेंट भी बढ़ते जा रहे हैं, जिसको देख के लगता है कि जितना अमाउंट हम सिर्फ रेंट पे हर महीने पे कर रहे हैं उससे अच्छा तो होगा अगर हम खुद का घर ले लें, ताकि जो अमाउंट हम रेंट में दे रहे हैं वो हम अमाउंट EMI पे दें, जिससे एट द एंड गाइस आपके पास खुद का घर हो जाएगा, एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी हो जाएगी, जो कि बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन भी है। अब लेकिन क्या होता है, मोस्टली लोगों के पास इतना बड़ा कैपिटल नहीं होता है, बिकॉज गाइस अगर आप घर खरीद रहे हैं तो घर खरीदने में या बनवाने में आपको अप्रॉक्सीमेटली thirty lakhs, I mean twenty five से थर्टी लाख रुपीस लग जाते हैं घर करने में, राइट। तो उतना अमाउंट नॉर्मल पीपल्स के पास नहीं होता है और इसीलिए हम loan लेते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, जिसके लिए हम उनको एक रेट ऑफ इंटरेस्ट देते हैं उनकी कैपिटल पे हर महीने के बेसिस पे, जिस पे हमारी EMI calculate होती है और धीरे धीरे करके हम उनको loan पे कर देते हैं। तो गाइस Home Loan एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है उन लोगों के लिए जो खुद का घर खरीदना चाहते हैं लेकिन उनके पास करंट में इतना अमाउंट नहीं है, तो वो Home Loan ले सकते हैं। गाइस आज के टाइम पे Home Loan लेना बहुत ही ईजी हो गया है, आपको किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से Home Loan मिल जाएगा। बट येस, आप जब भी Home Loan ले रहे हैं तो आपको कुछ चीज़ों पर ध्यान रखना है। दैट मीन्स आपके कैपिटल उतना ही होना चाहिए जितनी आपको ज़रूरत है। आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको देखना है कि कम से कम हो सके, ताकि गाइज आपका जो पे है, आई मीन आप जो इंटरेस्ट पे कर रहे हैं वो कम से कम पे कर सकें। इसके अलावा आपको टाइम पीरियड पर भी फोकस करना है। दैट मीन्स गाइज ज़्यादा लंबा टाइम पीरियड ना हो, ज़्यादा कम भी ना हो, आपकी सेविंग के हिसाब से आपका जो टाइम पीरियड है वो डिसाइड होगा। जिसके बाद EMI calculate होगी। EMI जब भी आप कैलकुलेट कर रहे हैं, डिसाइड कर रहे हैं, इट इज़ इंपॉर्टेंट कि आप ध्यान रखें, मैंने आपको पहले भी बोला है कि EMI वही अमाउंट की होनी चाहिए जो कि गाइज आप अपने जो सैलरी है, आपकी जो इनकम है, उसका एक पोर्शन तो आप अपने एक्सपेंसेस में, बिकॉज आप घर में हैं तो आपका खुद का खर्चा, आपके फैमिली का खर्चा, वो एक्सपेंसेस हटा के आपके पास एक इमरजेंसी फंड होना चाहिए, बिकॉज कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो पैसे आपके पास होना चाहिए। उसके बाद जो अमाउंट बच रहा है गाइस उसकी आप EMI को क्रिएट कर सकते हैं। तो क्या होगा, इससे एक बजट लग जाएगा कि यस अगर मेरी सैलरी थर्टी थाउजेंड है, जिसमें से मैं थर्टी में से मैं अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी थाउजेंड एक्सपेंसेस में और सेविंग्स में कर लेता हूँ, तो टेन थाउजेंड के अप्रॉक्सीमेटली मैं EMI को क्रिएट कर सकता हूँ, जिसके बेसिस में गाइस आपका जो loan का जो टाइम पीरियड है वो कैलकुलेट होगा, ठीक है। तो ये तो हो गया Home Loan की एग्जैक्टली Home Loan क्या है। Home Loan लेना आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है अगर आपको खुद का घर खरीदना है, और Home Loan में क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं ये सारी चीज़ें हो गई। एक बार मैं फिर बता देती हूँ, Home Loan में तीन चीज़ें आपको देखनी होती हैं। The very first thing is the capital, means आप कितना कैपिटल लेना चाहते हैं। आपको घर खरीदना है तो कितना आपको कैपिटल चाहिए। सेकंड थिंग आपको जो देखना है वो है रेट ऑफ इंटरेस्ट। यस, आप किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ले रहे हैं तो वो कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर रही हैं। कोई टेन करता है, कोई ट्वेल्व करता है, तो आपको उन चीज़ों को समझना होगा कि ये टेन कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, ये ट्वेल्व कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, और जितना कम आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिले उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। थर्ड थिंग होता है टाइम पीरियड। आपका loan का टेन्योर कितना होगा, मींस कितने टाइम पीरियड में आप जो आ, आपका जो loan आप ले रहे हैं किसी भी इंस्टीट्यूशन से उसको आप कितने टाइम में पे कर सकेंगे, वो टाइम पीरियड, ठीक है। और इन्हीं तीनों के बेसिस में गाइस आपकी जो ई EMI होती है वो कैलकुलेट होती है, ठीक है। जो EMI होती है गाइस वो मंथली बेसिस में कैलकुलेट होती है, मीन्स आप पर मंथ आपने जो loan का कुछ अमाउंट है वो आप अपने इंस्टीट्यूशन को पे करते जा रहे हैं, ठीक है, वो होती है EMI. अब मैंने आपको ये तो बता दिया कि क्यों EMI पहले से कैलकुलेट करना, एक रफ एस्टिमेट लगाना इंपॉर्टेंट होता है। अब काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैम ये सब तो ठीक है, आपने बता दिया कि EMI calculate करना इंपॉर्टेंट है, बट हम किस तरीके से EMI calculate कर सकते हैं। सो I know that काफ़ी लोगों को ये मैथमेटिक्स के फॉर्मूले नहीं आते और ना ही ये इन फॉर्मूले में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो गाइस मैं आपको आज सिंपल वे में बताऊंगी कि किस तरीके से आप घर बैठे सिर्फ और सिर्फ एक या दो मिनट के अंदर आप अपनी जो Home Loan की EMI है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं without any mathematics formula, without any Excel sheet. आप सिर्फ और सिर्फ तीन स्टेप को फॉलो करके अपना जो EMI है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो गाइस EMI को कैलकुलेट करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ Piramal Finance की home loan calculator. Yes guys, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको सिर्फ अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करना है, जिसके बेसिस में आपकी जो EMI है वो कैलकुलेट हो जाएगी। देखिए मैं आपको चार्ट में यहाँ पर Piramal Finance को ओपन करके बताती हूँ। देखिए गाइस यहाँ पर मैंने Piramal Finance का home loan EMI calculator open कर लिया। देखिए जब आप यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे ना तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि यस कितने टाइम पीरियड में, आई I mean mean, सबसे पहला चीज़ जो दी हुई है वो है loan अमाउंट, that means हमें कितना loan लेना है। तो सोचिए गाइस हम यहाँ पर एग्जाम्पल करते हैं कि हम टेन लाख रुपीज़ का loan लेना चाहते हैं, ठीक है, टेन लाख रुपीज़ का loan. अब सेकेंड इसमें पूछते हैं कि आपका जो loan का टेन्योर कितना होगा, मीन्स आप एक रफ एस्टिमेट लगाइए कि आपका loan का टाइम पीरियड क्या होगा। तो हम सोचते हैं कि हम जो हमारा loan है वो टू फोर ज़ीरो हम इतने मंथ्स का लेंगे। हमेशा याद रखिएगा जो EMI होती है वो मंथली बेसिस में कैलकुलेट होती है, इसीलिए यहाँ पे जो loan का टेन्योर होगा वो भी मंथली के उसमें होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने 240 मंथ फिल कर रहे हैं, that means बीस साल का, राइट, हमने 20 साल के लिए हमारा loan लिया हुआ है। अब गाइस उसके बेसिस में फिर इंटरेस्ट रेट होता है कि आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। तो सोचिए जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हम यहाँ पर मिनिमम फिल करते हैं, that is ten point fifty, ठीक है, ये सबसे मिनिमम है जो कि यहाँ पर हम फिल करते हैं। तो इसके बेसिस में देखिए गाइस आपकी जो EMI है वो मंथली बनेगी nine thousand nine hundred and eighty four rupees की। दैट मीन्स अगर आप एक सैलरी पर्सन है और अगर आप थर्टी थाउजेंड अर्न कर रहे हैं, जिसमें से ट्वेंटी थाउजेंड आपके एक्सपेंसेस में चल जाते हैं, आपके सेविंग में चल जाते हैं, फिर भी आपके पास ये टेन थाउजेंड रुपीज़ बचेंगे, जिसमें गाइस आप आपकी EMI को फुलफिल कर सकते हैं। सो, इस तरीके से गाइस आपने देखा कि कितना सिंपल है EMI को कैलकुलेट करना। आपको सिर्फ और सिर्फ इसमें तीनों इन्फॉर्मेशन फिल करना है। दैट मीन्स आपका loan का अमाउंट क्या होगा, आपका loan का टाइम पीरियड क्या होगा, आपका इंटरेस्ट रेट क्या होगा। जिस तरीके से देखिए यहाँ पर जो आपकी EMI है उसका कैलकुलेशन निकल आएगा। अगर आप चाहें तो देखिए यहाँ पर दूसरा भी कर सकते हैं कि यस मेरी जो सैलरी है, अब मेरी सैलरी फिफ्टी थाउजेंड की है, फिफ्टी थाउजेंड की है तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पर ज़्यादा सेव कर सकता हूँ। तो देखिए इस कंडीशन में हम चाहते हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ दस साल तक का ही loan लें। तो अगर आप ऐसे कर देंगे तो देखिए आपकी जो EMI है वो यहाँ पर थर्टीन थाउजेंड की हो जाएगी और आप कम टाइम पीरियड में अपने loan को पे कर सकते हैं। इसीलिए EMI का कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट है जब भी आप एक Home Loan का लेने का प्लान कर रहे हैं, ठीक है। तो देखा गाइस कितना सिंपल है आपकी Home Loan की EMI को कैलकुलेट करना। आपको सिर्फ और सिर्फ Piramal Finance की वेबसाइट पे जाना है, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो आप वहाँ पे सिंपली जा सकते हैं। वहाँ पर आपको Home Loan कैलकुलेटर पर जाना है, आपको अपनी इन्फॉर्मेशन जो है वो लाइन बाय लाइन फिल करना है और देखिए इस तरीके से आपका जो EMI है इन जस्ट वन मिनट आपकी EMI calculate हो जाएगी। वेल गाइस, आप जब भी loan लेने का प्लान कर रहे हो, चाहे वो Home Loan हो, चाहे वो कार loan हो, या फिर किसी पर्टिकुलर आइटम पर आप loan लेना चाहते हो, तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपनी EMI को पहले से एक रफ एस्टिमेट के बेसिस में कैलकुलेट करके रखें, because it is important guys. Because क्या होता है, काफ़ी बार लोग EMI जो होती है वो बहुत ही ज़्यादा बड़े अमाउंट की कैलकुलेट कर लेते हैं, बट क्या होता है बाद में जाके उनका जो इनकम होती है वो जब कम हो जाती है तो उनको काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। इसीलिए आपको अपने एक्सपेंसेस चेक करने होंगे, आपको अपने सेविंग्स चेक करने होंगे और उसके बाद ही आप अपनी जो EMI का अमाउंट है उसको ही फाइनल कीजिएगा। ओके, तो आई होप ये क्लियर हो कि किस तरीके से आप Home Loan की EMI calculate कर सकते हैं। मैं एक बार फिर बता देती हूँ, इसका कैलकुलेशन का प्रोसेस सिंपल है। आपको सिर्फ और सिर्फ Piramal Finance की वेबसाइट पे जाना है, जिसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पर जाना है। वहाँ पर आपको Home Loan का जो कैलकुलेटर है उसका ऑप्शन मिलेगा, आप वहाँ पे जाइए, वहाँ पर आप अपना ये जो अमाउंट है that means capital, rate of interest और आपका जो टाइम पीरियड है वो तीनों फिल कीजिए और आपकी जो EMI है वो सिंपल इसमें कैलकुलेट हो जाएगी। सो यही थी आज की video. And also guys Piramal finance में आपको काफ़ी सारे Home Loan के बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं ताकि आप सही Home Loan ले सकें एक सही रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ, एक सही टाइम पीरियड में और सही EMI के साथ। So thank you so much guys, यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो गाइस तो वो आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And also guys don't forget to subscribe my channel for more trading related videos. So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए keep learning, keep earning and keep improving in trading. Okay.